Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
tatvokavargikaran classification of elements class tenth के chemistry का ये दोस्तों लास्ट चैप्टर है। अगर आप 2024 में बिहार बोर्ड मैट्रिक का एग्जाम दीजिएगा तो आज आपको इस वीडियो में इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन और आंसर बताए जाएंगे, इसीलिए आप वीडियो को लास्ट देखें। एक एक objective क्वेश्चन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। और इस objective क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आप इसके पीछे जो चार चैप्टर है chemistry का उसका objective क्वेश्चन नहीं देखा है तो जा करके आप पिछले चैप्टर के objective को भी देख सकते हैं, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज में हम लोग देखते हैं कि क्या है क्वेश्चन। देखिए पहला, आवर्त सारणी में दाईं ओर रखे तत्व कहलाते हैं। ऑप्शन ए देखिए संक्रमण तत्व, बी है अधातु, सी है धातु और डी है उपधातु। सही आंसर होगा ऑप्शन बी अधातु। नेक्स्ट देखिए दूसरा क्वेश्चन कहता है आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण का आधार है। देखिए उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन देख लेते हैं, परमाणु संख्या है, बी परमाणु द्रव्यमान है, सी परमाणु आयतन है और डी इनमें से कोई नहीं। आंसर होगा ऑप्शन ए परमाणु संख्या। तीसरा क्वेश्चन है निम्न में से कौन उत्कृष्ट तत्व है। ये दो हज़ार इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा उत्कृष्ट तत्व है। पहला है आयोडीन, दूसरा है सिलिकॉन, सी है आर्गन और डी है ब्रोमीन। अब देखिए इसमें उत्कृष्ट गैस जो है आर्गन होगा, यानी ऑप्शन जो है इसका सी हो जाएगा दोस्तों सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अक्रिय तत्व है। चौथा क्वेश्चन पूछा हुआ अक्रिय तत्व है। ये देखिए ग्यारह और इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए कार्बन है, हीलियम है, सोना है और हाइड्रोजन है। तो हीलियम हो जाएगा अक्रिय तत्व। चलिए हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं। हीलियम में देखिए दो ही इलेक्ट्रॉन रहेंगे, ऑप्शन हो जाएगा इसका बी सही हो जाएगा। और ये देखिए बारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। पोटेशियम की परमाणु संख्या पूछा गया है। ऑप्शन देखिए अठारह है, बीस है, उन्नीस है, सत्रह है। तो पोटेशियम का परमाणु संख्या जो है दोस्तों उन्नीस होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा, तो इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साथ में कहता है निम्न में से किस तत्व में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की सब संख्या सबसे अधिक है। अब देखिए यहाँ पर दिया हुआ सिलिकॉन, एल्युमिनियम, फास्फोरस और सोडियम। अब यहाँ से देखिए हम लोग उल्टा देखते हैं, सोडियम का जो है देखिए ग्यारह है, उसके बाद देखिए एल्युमिनियम का तेरह है, सिलिकॉन का चौदह है और ये देखिए फास्फोरस का पंद्रह है। तो सबसे अधिक किसका हो जाएगा, फास्फोरस का, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आवर्त सारणी के दीर्घ रूप में कितने वर्ग और कितने आवर्त है। देखिए तेरह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए अठारह वर्ग और सात आवर्त है, बी अठारह वर्ग और नौ आवर्त है, सी सोलह वर्ग और सात आवर्त है, डी अठारह वर्ग और छह आवर्त है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए आवर्त सारणी में अठारह वर्ग और सात आवर्त है। उसके बाद देखिए तीन वैसे तत्वों का नाम लिखे जिसके बाह्यतम कक्षा पूर्ण रूप से भरे हुए हों। पहला हाइड्रोजन है, नियॉन है, आर्गन है। दूसरा हीलियम, नियॉन, आर्गन है। तो ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। नियॉन और आर्गन और हीलियम में देखिए वर्ग अठारह का तत्व है, इसके बाह्यतम कक्षा पूर्ण होते हैं, तो बी हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, ताकि जैसे ही आप लोग के लिए कोई नोटिफिकेशन, कोई वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस में आधुनिक आवर्त सारणी में कितने क्षैतिज पंक्तियां हैं। ये देखिए कितना में चौदह में और पंद्रह में पूछा हुआ। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने क्षैतिज पंक्तियां हैं ये पूछा गया। क्षैतिज पंक्ति मतलब आवर्त, तो आवर्त देखिए सात आधुनिक आवर्त सारणी, माने ऑप्शन जाएगा सी सही।
निम्नलिखित में से किससे इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना सबसे आसान है? देखिए बाएं से पूछा हुआ क्वेश्चन है। पहले देखिए दिया हुआ है कोई यम धातु होगा तो यम लिख दिया है, फिर यम आयन दिया हुआ धातु आयन दिया हुआ है, धातु आयन पर दो प्लस चार दिया हुआ और धातु आयन पर तीन प्लस चार दिया। तो पहला देखिए जो हो जाएगा ये हो जाएगा सही, ठीक है। इसमें से इलेक्ट्रॉन को निकालना सबसे आसान हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, आवर्त सारणी के वर्ग एक का एक तत्व कौन सा है? देखिए ग्यारह में, यानी ये देखिए चार एल्युमिनियम है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन, मैग्नीशियम, तो इसमें वर्ग एक का तत्व कौन है ये पूछा हुआ। तो वर्ग एक का तत्व देखिए हाइड्रोजन हो जाएगा, यानी ऑप्शन हो जाएगा सी इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेरह में वैसे तत्वों के वैसे तीन तत्वों के नाम बताइए जिनके बाह्यतम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होगा। बाह्यतम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब वो वर्ग एक का तत्व होगा। अब वर्ग एक के तत्व में देखिए सोडियम, पोटासियम, लिथियम, ये देखिए ऑप्शन बी आपका हो जाएगा सही, ठीक है। उसके बाद चौदह में कहता है आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभ को कहते हैं। उदग्र मतलब ये जो लंबा वाला ऐसा रहता है इसको उदग्र बोलते हैं, और ये ऐसा जो रहता है इसको क्षैतिज बोलते हैं। तो लंबे उदग्र को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑप्शन देखिए आवर्त है, वर्ग है, धातु है, क्रियाशील है, तो वर्ग हो जाएगा सही। क्षैतिज को आवर्त बोलते हैं और लंबे को वर्ग बोलते हैं, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सही। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस आवर्त में अठारह तत्व रहते हैं? किस आवर्त में अठारह तत्व रहते हैं? प्रथम में, तृतीय में, चतुर्थ में या षष्ठ में? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी चतुर्थ आवर्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सोलह में कहता है आवर्त सारणी के सेवन ए के तत्व, ऑप्शन ए दिया हुआ है हैलोजन कहलाते हैं, बी है धातुओं के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, सी है निष्क्रिय गैसों की अपेक्षा दो इलेक्ट्रॉन कम रहती है और अज्ञात तत्व। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, देखिए हैलोजन तत्व कहलाते हैं। उसके बाद आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर प्रवृत्तियों के बारे में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन देखिए दिया हुआ कि तत्वों की धात्विक प्रकृति घटती है, बी दिया हुआ तत्वों की संयोग तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाती है, परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, इनके ऑक्साइड अधिक अम्लीय हो जाते हैं। तो देखिए ये हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा सही, ठीक है। परमाणु जो है आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, ये जो है असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक ही अनुसूत्र परंतु विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक कहलाते हैं। एक ही इसमें पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए समावयवी है, बी अपररूप है, सी उत्प्रेरक है और डी बहुलक है। सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? समावयवी हो जाएगा। सोना का परमाणु संख्या देखिए पूछ बैठा है इक्कीस में, सोना का परमाणु संख्या कितना होता है? सेवेंटी नाइन होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। ऑक्सीजन का संयुक्ता देखिए पूछ लिया इक्कीस में दो होता है, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट देखिएगा इक्कीस में कहता है कि तत्व X X C L X C L two सूत्र वाला एक क्लोराइड बनाता है जो एक ठोस है और जिसका गलनांक अधिक है। आवर्त सारणी में यह संभवतः किस समूह के अंतर्गत होगा? अब देखिए यहाँ पर M G C L two बनाएगा, क्या बनाएगा? M G C L two, चूंकि एम जी का जो संयोजकता है वो दो है तो इसीलिए M G C L two बनाएगा। सोडियम का संयोजकता देखिए एक है तो एन ए सी एल बनाएगा, एल्युमिनियम का तीन, तीन है तो एन ए ये A L C L three बनाएगा, और ये सिलिकॉन जो है वो सह संयोजक बंधन बना करके S I C L four बना लेगा। तो नेक्स्ट देख लेते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतारें निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? देखिए क्षैतिज जो है वो आवर्त कहलाता है। ये देखिए बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन था। तेईस में कहता है प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य है। ये देखिए दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य है। आवर्त सारणी का क्षारीय धातु, हैलोजन, निष्क्रिय गैस, इनमें से कोई नहीं। तो निष्क्रिय गैस मार दीजिएगा, सही हो जाएगा ऑप्शन सी। अक्रिय तत्व कौन सा है? ये देखिए ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कार्बन है या हीलियम है, सोना या हाइड्रोजन है, तो हीलियम देखिए याद कर लीजिएगा अक्रिय गैस है। पच्चीस में है आधुनिक आवर्त सारणी में कौन सा आवर्त अभी तक अधूरा है? देखिए उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में कौन सा आवर्त अभी तक अधूरा है? तीसरा आवर्त अधूरा है या फिर प्रथम है, छठवीं है या सतमा है, तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सतमा आवर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा छब्बीस में, आवर्त सारणी में किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्व का धातुई गुण, ऑप्शन ए देखिए बढ़ता है, घटता है, अपरिवर्तित रहता है या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए बढ़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सबसे अधिक आधातुई वाला गुण दिखलाता है? नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, फास्फोरस है और सल्फर है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व का है। पंद्रह में पूछा क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी में शून्य तत्व का शून्य समूह का तत्व है हीलियम। देखिए जाएगा वर्ग अठारह का तत्व को ही शून्य समूह का तत्व कहते हैं, तो बी हो जाएगा सही। हीलियम कैसा तत्व है? तो हीलियम देखिए अक्रिय तत्व है। उसके बाद तीस में है आवर्त सारणी के किसी आवर्त में तत्वों का कौन सा गुण समान होता है? आवर्त सारणी के किसी आवर्त में तत्वों का कौन सा गुण समान होता है? देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन इसका देखिए ये दिया हुआ परमाणु भार, बी दिया हुआ है परमाणु आयतन, सी दिया हुआ संयुक्ता और डी दिया हुआ है कक्षों की संख्या। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी कक्षों की संख्या। उसके बाद नेक्स्ट देखिए इकतीस में कहता है आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में तत्वों की संख्या है। ये देखिए क्या कहते हैं इसको, बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में दो ही तत्व, एक हाइड्रोजन एक हीलियम, यानी दो हो जाएगा सही। उसका कहता है द्वितीय आवर्त में तत्वों के लिए कौन सा सेल बाह्यतम सेल है? द्वितीय आवर्त के लिए कौन सा सेल बाह्यतम सेल होगा? देखिए बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ के सेल, बी दिया हुआ है एल सेल, फिर यम सेल, फिर एन सेल। तो देखिए द्वितीय आवर्त के लिए एल सेल आ जाएगा, यानी कि बी हो जाएगा सही। आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं? देखिए ग्यारह और उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अठारह वर्ग होते हैं आवर्त सारणी में, डी नंबर याद कर लीजिएगा। चौबीस में आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? ग्यारह और पंद्रह में। देखिए आवर्त सारणी में अगर आवर्त पूछेगा तो सात और वर्ग पूछेगा तो अठारह याद कर लीजिएगा। उसके बाद है आवर्त सारणी में वर्ग एक के तत्व कहलाते हैं। देखिए बीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी के वर्ग एक के तत्व क्या कहलाते हैं? क्षार धातु कहलाते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। उसके बाद छत्तीस में है लिथियम और पोटेशियम के परमाणु द्रव्यमानों का औसत क्या होगा? ऑप्शन ये देखिए दिया हुआ है तेईस दशमलव जीरो एक नौ पाँच ग्राम, ये हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अष्टक नियम के प्रतिपादक कौन थे? ऑप्शन ए है डाल्टन, डाल्टन, बी है डोबरेनर, सी है मेंडलीफ और डी है न्यूलैंड्स। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी न्यूलैंड्स। त्रियक नियम के प्रतिपादक किस वैज्ञानिक ने किया था? ऑप्शन सी देखिए हो जाएगा सही डोबरेनर। उसके बाद उनचालीस में है मेंडलीफ की आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के आवर्त फलन होते हैं। ऑप्शन देखिए दिया हुआ है परमाणु संख्याओं का, परमाणु घनत्व का, परमाणु आयतन का और परमाणु घनत्व का। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी परमाणु द्रव्यमानों का, ऑप्शन बी हो जाएगा सही। उनचालीस हो गया। चालीस में देखिए किसी तत्व ए के क्लोराइड ए सी एल टू यह यौगिक उच्च द्रव्यमांक वाला ठोस है, तब ए उसी वर्ग के अंतर्गत होगा जिसमें पोटासियम है, बेरियम है और क्या है, बोरॉन है और सिलिकॉन है। तो सही आंसर इसका देखिए हो जाएगा ऑप्शन बी बेरियम। नेक्स्ट देखिए आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के गुण आवर्त फलन होते हैं। ये देखिए बीच में दिया हुआ है। आधुनिक आवर्त सारणी पूछेगा तो परमाणु संख्या का मारिएगा और मेंडलीफ वाला पूछेगा तो परमाणु द्रव्यमान मारिएगा। तो ऑप्शन इसका देखिए इस क्वेश्चन के अनुसार हो जाएगा बी सही। बयालीस में है मेंडलीफ ने तत्वों को निम्नलिखित में से किसके बढ़ते हुए क्रम में वर्गीकृत किया था? ऑप्शन देखिए दिया हुआ परमाणु संख्या, परमाणु द्रव्यमान, रासायनिक सक्रियता और घनत्व। देखिए अभी आपको एक तरह से समझा था कि मेंडलीफ अगर देगा तो परमाणु द्रव्यमान मारिएगा और आधुनिक देगा तो परमाणु संख्या मारिएगा, तो बी हो जाएगा सही। तैंतालीस में आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभ को क्या कहते हैं? देखिए तेरह में पंद्रह पूछा क्वेश्चन, वर्ग कहते हैं उदग्र स्तंभ को। चौवालीस में देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या है, ये बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए सात है, नौ है, आठ है, इनमें से कोई नहीं, सही आंसर होगा सात। निम्नलिखित में से निष्क्रिय गैस कौन सा है? हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है या नियॉन है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी नियॉन। छियालीस में देखिए मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी तैयार करने के लिए कौन सा मापदंड अपनाया? ऑप्शन देखिए परमाणु संख्या है, परमाणु त्रिज्या है, परमाणु भार है और इनमें से कोई नहीं, परमाणु संख्या होगा सही दोस्तों सी ऑप्शन। ये केस में पूछा हुआ क्वेश्चन था।
सैंतालीस में है सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह है, इसके बाह्यतम कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन होगा? तो अगर हम सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो, आठ, दस और एक ग्यारह हो गया, तो बाह्यतम कक्षा में ग्यारह एक इलेक्ट्रॉन आएगा, यानी ऑप्शन हो जाएगा डी सही। पोटेशियम का परमाणु संख्या उन्नीस है, तो इसकी संयोजकता कितना होगा? ये देखिए तैसे पूछा क्वेश्चन है। देखिए अगर हम पोटेशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो, आठ, दस और आठ अठारह और एक उन्नीस, तो एक हो जाएगा संयोजकता, यानी कि इसका भी देखिए ऑप्शन हो जाएगा ए सही। निम्नलिखित तत्वों में से किसका आयनन ऊर्जा अधिकतम है? बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्लोरीन है, फ्लोरीन है, आयोडीन है, ब्रोमीन है, तो फ्लोरीन इसको मारिएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी सही दोस्तों। परमाणु संख्या ना कि परमाणु द्रव्यमान तत्व का अधिक मौलिक गुण है, इस कथन का प्रतिपादक किसने किया था? मोसले ने किया था, ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा सही। सबसे अधिक भास्मिक ऑक्साइड है K two O, B two O three, S O two या एन ओ टू, सही आंसर होगा के टू वन, ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ये सही। मैग्नीशियम आवर्त सारणी के किस वर्ग में है? वर्ग एक में बी दिया हुआ है, वर्ग दो सी दिया हुआ, वर्ग बारह और डी दिया हुआ वर्ग तेरह, तो वर्ग दो में मैग्नीशियम है, ठीक है, बी याद कर लीजिएगा इसका ऑप्शन। सल्फर परमाणु के बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? देखिए उन्नीस में और बाईस में पूछा क्वेश्चन। देखिए सल्फर का जो परमाणु संख्या है वो होता है चौदह। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो, आठ, दस और चार, चौदह, कितना आ जाएगा? चार आ जाएगा। नहीं इसका देखिए ऑप्शन जो है दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन ए सही, चार गो। उसके बाद चौवन में है क्लोरीन परमाणु के बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन का संख्या कितना होगा? उन्नीस में पूछा क्वेश्चन है। क्लोरीन का सत्रह होता है तो दो, आठ, दस और सात, सत्रह, तो देखिए सात इलेक्ट्रॉन होगा, नहीं ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा सही। उसके बाद पचपन में देखिए कहता है किसी कोष, किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या होगी, एक उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो किसी भी कोष में इलेक्ट्रॉन का अधिकतम संख्या कर लीजिएगा टू एन स्क्वायर होता है। नाइट्रोजन के द्विपरमाणु परमाणविक अणु कैसा आबंध होगा? अठारह में पूछा क्वेश्चन। देखिए नाइट्रोजन के दो अणु जो है ट्रिपल बॉन्ड द्वारा इसी प्रकार से जुटे हुए रहेंगे, तो ट्रिपल बॉन्ड यानी कि त्रि आबंध हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा, सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? उन्नीस से पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिए दिया हुआ सी एल टू, बी है फ्लोरीन, सी है ओ टू और डी है आयोडीन, सही आंसर होगा ऑप्शन बी फ्लोरीन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओजोन के एक अणु, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी होती है? किसे पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए ओजोन का अगर सूत्र देखिएगा तो ओ थ्री होता है। अब आप देख लीजिए कि कितने ऑक्सीजन है, तीन ऑक्सीजन है, हो जाएगा सी सही। गंधक का परमाणु संख्या पूछा, गंधक यानी कि सल्फर, ये भी एक पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो सल्फर का परमाणु संख्या चौदह होता है, ऑप्शन देखिए हो जाएगा ये सही। तो दोस्तों आपका chemistry का जितना भी चैप्टर था उसका objective क्वेश्चन समाप्त हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट दो है बायोलॉजी के जितने भी चैप्टर है उसके objective क्वेश्चन का वीडियो डालना शुरू करेंगे। तो आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप हमारे चैनल से अप टू डेट रहे, कोई भी वीडियो अगर आप लोग के लिए डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और उसको आप देख सकें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद।